सो हेलो नमस्कार दोस्तों फिर से स्वागत है एक ने वीडियो में तो दोस्तों हमारे पास है ये वीवो का फोन और मैं इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ किसी भी फोन में दोस्तों जो है किसी भी एब का डाटा कनेक्शन डिसेबल कैसे किया जता है एनि दोस्तों अगर आप का चाहिए वो Facebook हो Instagram हो YouTube हो किसी भी एब का अगर आप डाटा बंद करना चाहते हैं तो उसका डाटा आप सेटिंग से बंद कर देंगे आपका data यहाँ बहुत रहेगा लेकिन दोस्तों जिस app का बंद कर देंगे वो चलेगा नहीं ठीक है तो दोस्तों किसी भी app का data connection कैसे बंद करेंगे disable करेंगे तो दोस्तों इसके लिए mobile की setting को आपको open करना थीक है same process है कोई वी वी वो का phone होना जाहिए अब दोस्तों सबसे उपर network internet का option मिलेगा इस पर आपको click करना है और जैसे click करेंगे network management का option आएगा इस पर आपको click करना है आप दोस्तों जिस app का आपको data connection disable करना है वो आपको select करना है जैसे facebook का बंद करना है इसे लाल कर दिया click करके wifi पर आ जाएंगे तर और वही सामने facebook फि wifi से दोनों से बंद हो चुका है ठीक है आप और कोई app का अगर बंद करना चाहते हैं तो वह भी बंद कर सकते हैं ठीक है मालिया दोस्तों जैसे आप किसी भी app को ले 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 जैसे instagram को दोस्तों लेना है तो इसे भी ले लिया wifi पर आके दोस्तों इदर sorry और data यहाँ पर इदर इस्टाग्राम को दोस्तों कर दिया ठीक है अब मालिया दोस्तों एक app को और हम ले लेते हैं यह हमारा play store है इसे हम ले ले लेंगे ठीक है wifi पर आके दोस्तों इसे भी हम यहां से ले ले लेंगे ठीक है अब दोस्तों यहां से हम बैक चले जाएंगे ठीक है एक बार बैक आ आएगा ठीक है अब यहाँ पर डिसेबल पर आपको क्लिक करना है ठीक है और जैसे डिसेबल पर क्लिक कर देंगे दोस्तों अब आपका यहाँ पर दोस्तों जो है इंटरनेट चलने वाला नहीं चाहिए जितना देर दोस्तों आप यहाँ पर देख लें यहाँ आपना देखे चाहेंगे, इंट्रनेट हमारा काम नहीं करेगा हुँआ धोड़ी देर वोट करेंगे यहां पर कुछ सर्च करना चाहते है तो इस प्रकार से दोस्तों आप जो है किसी भी आप का डाटा disable कर पाएंगे डाटा बंद कर पाएंगे अगर दोस्तों आपको चालू करना है तो वहीं पर दोस्तों आप जाके उसे जो है टिक लगा दें फिर से आपका successfully चालू हो जाएगा